हेलो दोस्तों के स्वाइब सभी उमीद करता हूँ बहुत ही अच्छे हो गए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईस नेटवर्क के बारे में और पाई नेटवर्क के बारे में क्या सच में पाई नेटवर्क बिटकोईन बन सकता है क्या यह नेक्स्ट बिटकोईन है चलिए इसके उपर भी नज़र डालते हैं और हम अच्छे से बिरीफ में जानने की कोशिस करेंगा अगर आप चैनल पर नए होगे दोस्तों चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजेगा और जल्दी से जल्दी अगर आपने पाई नेटवर्क का माइनिंग स्टार्ट नहीं किया है तो कर लीजेगा मैंने लिंक बगर दे दिया डिस्क्रिप्शन में फिलाल आते हैं आईस नेटवर्क की उपर सबसे पहले अगर हम बात करें दोस्तों तो आप लोगों को दिख रहा होगा कि आईस ब्लॉक्चेन और आईस नेटवर्क दोनों का दोनों यहाँ पर ट्रेंड कर रहा है अगर मैं बता दूँ आप लोगों को और काफी सारे ऐसे लोग हैं जो परिशान है तो इसका हल क्या है क्या सच में लगतार हमारा आईस कोई रेड्यूस होता जाएगा या फिर इसका कोई और उपाय है तो चलिए दोस्तों थोड़ा सा जानने की कोशिस करते हैं कि आखिरकार क्यों ड्रॉप हो रहा है आप देख सकते हो कि इस तरीके से ड्रॉप हो रहा है सभी के सभी लोगों का कोई ऐसा बंदा नहीं है या फिर कोई ऐसा एकाउंट नहीं है जिसका रेड्यूस नहीं हो रहा है हर एक लोग का यहाँ पर reduce हो रहा है, चलिए मैं आप लोगों को बतता हूँ इसका कारण, सबसे बड़ी कारण यह है दोस्तों कि इनका जो third KYC है, बिल्कुल आपने सही सुना, third KYC जहाँ पर quiz को solve करना होता था question answer का जवाब देना होता था उसमें काफी सारे लोग fail हो चुके और वो नहीं pass कर पा रहे हैं इस quiz को, तो अगर वो भाई साब अगर quiz pass नहीं कर पाता है आपने जिसको referral किया है बिल्कुल आपने सही सुना, जिसे आपने referral किया यानि कि मैं जिसे referral किया हूँ और अगर वो question answer का जवाब नहीं दे पाता है, तीन बार उन्हें chance मिलता, आपको पता होगा question answer सही करने का, otherwise आपका mining रोग दिया जाता है 15-20 दिन के लिए, तो exactly जो भी solve नहीं कर पाया, उसका भी, जो coin है, वो मेरे से काटा जाएगा, यानि कि मैं गलत साबित हुआ, उसे KYC complete नहीं करवाने में, मैं अपने referral को, तो भाई, ये मुझे काफी ज़्यादा गलत लगा, और ये definitely एक गलत चीज है, अगर अगला पाटी नहीं कर पा रहा है, तो इसमें मेरी क्या गलती है, भाई, मैं उसके घर जाके तो नहीं KYC करवा दूँगा अच्छे से, तो आप समझिए यहाँ पर कि आइस नेटवर्क का एक बहुत बड़ा डी मेरिट मुझे लगा, और ये गलत काम कर रहा है, कहीं नहीं इस तरीके से सा नहीं करना चाहिए, और ये मेरे साथ ही नहीं हुआ है, लगबग सभी लोगों के साथ में हुआ है, इसी के वज़े से, ट्विटर की उपर आइस नेटवर्क ट्रेंड कर रहा है, आप देख सकते हो अगर हम बात करें कि अब भी फिलाल जो कुईज वाला सिस्टम था, या फिर कुशन अंसर का जो सिस्टम था, उसे कितने लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, तो भाई आप देखिए, टोटल यूजर जो है आइस के पास, लगबग अरतिस लाख के असपास में है, और लगबग ये कुई ज पांस दिन के लिए और बचा है पास दिन के अंदर आपको थड के वाईसी करना है कुशन अंसर कंप्लीट करना है पास के वाईसी कितने लोगों ने कर लिया है पास कर लिया है कुशन अंसर को लगबग नौ लाख लोगों ने, और फेल हो चुके है लगबग सड़े चार लाख लोग तो भाई आप सोचिए यहां पर बिल्कुल आप अच्छे से सोचिए कि इतना ज्यादा tough question पुछा जाएगा तो यहीं पर तो maximum लोग छट गए मतलब कि उनका जो है वो reduce हो गया उनके तरब से token भी हमारा reduce हुआ और वो लोग कल को अपना ice coin claim भी नहीं कर पाएंगे मैंने तो अपना KYC कर लिया अच्छे तरीके से काफी सारे हमारे user से उन्होंने कर लिया है ठीक है अगर आपने नहीं किया है तो comment करके बताना मैं आप लोगों को KYC का वीडियो या फिर अपने टेलिग्राम चैनल पर KYC का जो process है वो बताने की कोसिस करूँगा क्योंकि काफी सारे लोगों ने maximum लोगों ने कर लिया है कुछी लोग होंगे जो नहीं किये होंगे तो आइस का यह important update था दोस्तों जो कि मुझे आपके साथ में share करना था यह मैंने आपके साथ में share कर दिया एक और चीज में आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि आइस का जो mining है वो बंद हो चुका है लगबग बंद हो चुका है तो अब आपका ice coin zero होने से आप कैसे रोग पाओगे वो मैं आपको बताता हूं आपको daily 24 hour में एक बार आकर ice network के mining वाले बटन पर click करना होगा अगर आप click नहीं करते हो तो ice coin आपका reduce होते जाएगा और एक समय बाद zero हो जाए है और मैंने miss कर दिया है कुछ इस तरीके से आप यहां पर देख सकते हो अब चलिए दोस्तों आते हैं btc के उपर और sorry pine network के उपर और बाद करते हैं कि क्या pine network अगला bitcoin हो सकता है अगर आप देखिएगा दोस्तों तो 42,84,179 रुपए आज के date में bitcoin का price है और pine network का price अभी chances बहुत ज़्यादा ज़्यादा है कि pine network का जो minute है वो आप लोगों को इसी साल आता हुआ नज़र आएगा बिल्कुल आपने सही सुना यहां पर आप देख सकते हो कि all pine network pioneers are working hard for these open minute 2024 यानि कि इसी साल आपको minute आता हुआ नज़र आएगा because इसी साल bitcoin का bull run भी है और minute आ जाना तो commit करके ज़रूर से बताईएगा और ज़्यादा से ज़्यादा पाई network को trend कराईए और leak के trend कराईए कि जल से जल ओपन mainnet कीजिए mainnet को जल्दी से जल्दी लाइए ताकि लोग exchange के उपर जाकर buying selling कर पाए और यहां पर अगर आप देखोगे भाईया तो 2024 में आने के chances कि यह अपने uniqueness के कारण market में इतना ज़्यादा price show कर रहा है bitcoin का पहला कारण दूसरा इसके पास community बहुत ज़्यादा strong है तीसरा यह एक new feature लेकि आया था coin को mining करवा के लोगों को पैसे कमाने के बारे में बता था तीन main कारण था जो कि यहां पर मुझे लगा कि bitcoin आज इतने ब पाई network भी एक unique feature लेकि आता है जो कि mobile mining होता है दूसरा यह कि आने वाले समय में पाई network का community जिस तरीके से बढ़ रहा है इसका support भी बढ़ता चला जाएगा तीसरा blockchain बहुत अच्छा है पाई network का और इसके साथ साथ चौथा दोस्तों यहां पे अगर आप देखोगे तो web 3 या फिर decentralization जो system है पाई network के अंदर वो मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया और काफी ज़्यादा सभी लोगों को भी पसंद आ रहा है इस वज़े से ही पाई network का जो popularity बढ़ता जा रहा है लेकिन समझने वाली बात यह है कि जिस दिन पाई network सौरी bitcoin जिस दिन launch हुआ था आ आप यहाँ पर देख सकते हो 2 रुपए 85 पैसा यानि कि तकरिवान तकरिवान 2 रुपए के आसपस में एक bitcoin का price हुआ करता था और आज आप देखिए 2 रुपए का bitcoin 42 लाख रुपए तक चला गया है आपने यहाँ पर समझा कि क्या कारण था यही 4 कारण था और यह 4 कारण दोस्तों pie network के साथ में भी match खा रहा है बिल्कुल आपने सही सुना pie network के साथ में भी match खर रहा है और exactly चीजे आप लोगों को pie network के अंदर भी इसी तरीके से देखने को मिलेगी pie network का use case बहुत तेजी से बढ़ रहा है debit card का feature launch करने के बारे में सोचा जा रहा है इसके साथ जो acceptance है pie network को लेकर as a payment के लिए वो भी increase हो रहा है बट यहाँ पर pie network को जल से जल अपना open main net लाना होगा और KYC ज्याद़ से ज्यादा लोगों का करना होगा जिससे कि लोग अपने coins इसको transfer कर पाएंगे एक exchange to दूसरे exchange के अंदर जिससे कि ज़्याद से ज़्यादा selling buying हो पाएगी बाकी दोस्तों यहाँ पर जो main कारण था bitcoin का और pie network का आगे चलके pie network bitcoin को पीछे करेगा या नहीं वो मैंने आपको clear कर दिया है मेरे हिसाप से तो pie network bitcoin को पीछे आने वाले 10 साल 12 साल 15 साल में कर सकता है क्योंकि इसकी community बहुत ज़्यादा strong है मेरे दोस्तों और यहाँ पे आपको एक चीज बता दू कि bitcoin का जो process है वो कहीं न कहीं आप देखोगे तो वो पुराना होता जा रहा है क्योंकि उसका owner नहीं है सतोसी नाका मोटो जो है वो नजर नहीं आता ना bitcoin में कोई काम हो रहा है bitcoin बस जैसे बना था 2009 में वही 2009 के according आज भी चल रहा है लेकिन pine network के पास एक CEO है इतनी बड़ी community है और लगातार इसके अंदर growth हो रहे हैं changes हो रहे हैं blockchain के अंदर improvement हो रहा है तो definitely pine network इस तरीके का price show कर सकता है already आपको पता है pine network 3,14,169 dollar के हिसाब से काफ electricity point हो जाता है कि आगे चल कर all time high जितना bitcoin का 70,000 dollar उतना ही पाई network भी दिखा दे बिल्कुल आपने सही सुना चले दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही अगर यह वीडियो आपको थोड़ा थोड़ा पसंद आया है अपने दोस्तों के साथ में जहूर से शेयर कर देना च हुआंगे है अपने अट्षां